Good morning all my dear student, this is Abhishek Singh और today we are going to start carboxylic acid. ठीक है, हमने कीटोन और एल्डिहाइड और कीटोन का अपना सेशन समाप्त किया था और आज हम लोग क्या स्टार्ट करने वाले हैं, CARBOXYLIC ACID. तो आइए स्टार्ट करते हैं। हालाँकि मैक्सिमम रिएक्शन जो है आपका वो पढ़ा हुआ मिलेगा, एक तरह से कई सारे चीजें जो हैं यहाँ पे आपको रिवाइज होने को मिलेगी इस सेशन में। ठीक है, हाँ कुछ नए रिएक्शंस आएँगे उसको हम लोग देखेंगे। ठीक है, लेकिन मैक्सिमम आपका क्या रहेगा, रिवीजन ही एक तरह से रहेगा। और हम ये भी याद दिलाते जाएँगे कि ये पढ़ चुके हैं हम लोग, कहाँ पढ़े थे, कैसे कैसे ये सारा कुछ हुआ है। ठीक है, आ रहा बात समझ में? तो क्या हम लोग आज स्टार्ट करने जा रहे हैं CARBOXYLIC ACID, और साथ ही साथ उसके डेरिवेटिव को भी हम लोग यही देखेंगे। ठीक है, तो हम लोग क्या हेडिंग डाल सकते हैं यहाँ पे, CARBOXYLIC ACID and its derivatives. ठीक है, ये है CARBOXYLIC ACID एंड डेरिवेटिव्स। तो सबसे पहले जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो क्या पढ़ने जा रहे हैं, method of preparation. Method of preparation. हालाँकि बहुत सारा लंबा लिस्ट है मेथड ऑफ प्रिपरेशन में, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है जिसको हम लोग कवर कर रहे हैं वो है आपका। ठीक है, लेकिन मैक्सिमम पढ़ा हुआ है सारा कुछ। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखने जा रहे हैं फ्रॉम अल्कोहल, फ्रॉम अल्कोहल, और ये अल्कोहल क्या रहेगा, वन डिग्री अल्कोहल। क्या रहेगा, वन डिग्री अल्कोहल। ठीक है, बात समझ में आ रहा है, from one degree alcohol via oxidation, via oxidation, oxidation करवाएँगे। ठीक है, वन डिग्री अल्कोहल को। बात समझ में आ रहा है किस तरीके से हो रहा है। ठीक है, और जैसे कि, जैसे कि एग्जांपल में हम क्या लेते हैं, आर सी एच टू और ये क्या ओ एच, यही है आपका क्या वन डिग्री अल्कोहल। क्या है, वन डिग्री अल्कोहल। और क्या डालेंगे रिएजेंट, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेंगे। ठीक है, यहाँ स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लेते हैं, क्योंकि बनाना क्या है अपने को, CARBOXYLIC ACID. ठीक है, एल्डिहाइड पे तो रोकना नहीं है, क्या बनाना है, CARBOXYLIC ACID. तो यहाँ पे हम लोग माइल्ड नहीं इस्तेमाल करते हैं, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो ऑक्सीडेशन हम लोग इसका करवाएँगे, क्या ले लेंगे, हॉट के एम एन ओ फोर, ऐसा लिख दे क्या, या फिर के एम एन ओ फोर भी लिख देंगे, केवल चलेगा के एम एन ओ फोर, या फिर हम क्या ले सकते हैं K two C R two O seven. ठीक है, और ये H प्लस एसिडिक मीडियम में या फिर O H minus basic medium में। यदि एसिडिक मीडियम में लेंगे तो CARBOXYLIC ACID तो बन जाएगा। ठीक है, लेकिन यदि बेसिक मीडियम में ले रहे हैं तो हो सकता है आपका कि CARBOXYLIC ACID का सॉल्ट बनता हुआ नजर आए, क्योंकि अल्कलाइन मीडियम में है तो फिर अल्कलाइन मीडियम के प्रेजेंस में क्या होगा, एसिड बेस रिएक्शन, और जिससे फिर आपको क्या नजर आ जाएगा यहाँ पे, यस, ठीक है, सॉल्ट्स। या फिर हम यहाँ पे क्या ले सकते हैं, Jones reagent C R O two, C R O two, और ये हम लोग किसमें लिए थे, एच टू एस ओ फोर, और साथ ही साथ क्या लिए थे, किसमें, एसीटोन में। ठीक है, और इसको हम लोग क्या कहे थे, Jones reagent, Jones reagent, ठीक है। तो क्या बन जाएगा ये R C double bond O H, पहले एल्डिहाइड और फर्दर ये ऑक्सीडाइज होकर के क्या बन जाएगा R C double bond O और ये रहेगा ओ एच एसिड। बात समझ में आ रहा है किस तरीके से हो रहा है। दूसरा ये वाला हम लोग किसमें देखें, फ्रॉम एल्कोहल, ठीक है। दूसरा हम लोग देख रहे हैं फ्रॉम हैलोफॉर्म रिएक्शन, ठीक है, haloform reaction, from haloform reaction, haloform reaction के से भी अपने को क्या मिल जाएगा, एसिड हम लोग निकाल सकते हैं। तो याद होगा हैलोफॉर्म रिएक्शन हम लोग क्या पढ़े थे कि जनरली कौन सा ग्रुप देता है जिसमें आ, क्या रहा हो, ये वाला ग्रुप लगा हुआ, याद है, ये dash C double bond O और ये सी एस थ्री, ये वाला ग्रुप होता है, वही हैलोफॉर्म रिएक्शन देता है। लेकिन साथ ही साथ हम ये भी पढ़े थे, अच्छा ये क्या हो जाएगा एल्डिहाइड या कीटोन, लेकिन साथ ही साथ हम ये भी पढ़े थे कि कुछ वैसे अल्कोहल और हैलाइड है, कुछ वैसे अल्कोहल, ठीक है, और अल्काइल हैलाइड है जो क्या देते हैं, हैलोफॉर्म रिएक्शन देते हैं, ठीक है, टू डिग्री वाला आपको यदि याद होगा तो, ठीक है, समझ में आ रहा है किस प्रकार से हम कर रहे हैं, ठीक। तो जैसे कि यदि यहाँ पे आपको क्या मिले आर सी एच और ये आ जाए ओ एच या फिर आ जाए एक्स, ओ एच आ जाए या फिर आ जाए एक्स, अल्कोहल नहीं तो हैलाइड, ठीक है। और यहाँ पे फिर हम लोग आगे क्या लिख दें, आ रहा है याद सब कुछ, और ये आ जाएगा आपका सी एस थ्री। और रिएक्शन किसके साथ करवाए हैं, हैलोफॉर्म रिएक्शन होगा, तो आपको लिखा हुआ आ सकता है एन ए ओ एक्स, क्या लिखा हुआ आ सकता है एन ए ओ एक्स, ठीक है, या फिर आपको क्या लिखा हुआ आ सकता है एक्स टू, और क्या है एक्स टू के जगह हम क्या लिख सकते हैं आई टू, यदि हम लिख, लिख देते हैं तो क्या आ जाता है आइडोफॉर्म हो जाता है, ठीक है, सी एल टू लिख देते हैं तो क्लोरोफॉर्म हो जाता है, बी are to लिख देते हैं तो ब्रोमोफॉर्म हो जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ क्या लिख देंगे एन ए ओ एच, यही दोनों मिलकर के ऊपर क्या लिख देते हैं एन ए ओ एक्स। बात समझ में आ रहा है, जिससे क्या बनता है एक का हेलोफॉर्म बन जाएगा, यानी इस सी एस थ्री का, इस सी एस थ्री का क्या बन जाएगा haloform, that is C H X three, ऐसा लिख देते हैं सी एच एक्स थ्री, और साथ ही साथ आपका क्या बन जाता है बचा हुआ पार्ट का क्या बन जाएगा एसिड, बचा हुआ पार्ट का एसिड का सॉल्ट बनता है, ठीक है। तो ये क्या हम बना देंगे R C double O minus और ये एक्स, ठीक है, N A plus, N A plus, ये ऐसा बना देंगे, ठीक है, बात समझ में आया। और यदि इसका, इसका, इसको यदि हम क्या करवा दे एच सी एल को थोड़ा सा हम क्या करवा दे प्रोटोनिक मीडियम में दे दे, तो ये क्या बन जाएगा R C double bond O और ये एच, एसिड का फॉर्मेशन हो जाएगा। बात समझ में आया किस प्रकार से चल रहा है, ठीक है। और ये सी एल क्या बन जाएगा यहाँ पे एन ए सी एल, यदि कंप्लीट यदि हम रिएक्शन लिखे तो। बात समझ में आ रहा है। अब हम लोग देखेंगे फ्रॉम अल्काइन, ठीक है, या सबसे पहले देख लेते हैं फ्रॉम अल्कीन, ठीक है, मिटा दे, और ये रिवीजन है पूरा आपका, सब पढ़ चुके हैं हम लोग, ठीक है। क्योंकि CARBOXYLIC ACID अपने को पढ़ना है, कुछ नए रिएक्शंस देखेंगे और इसी बहाने हम लोग क्या करेंगे, रिवीजन भी कर लेंगे, ठीक है। तो क्या है, फ्रॉम अल्कीन, तीसरा फ्रॉम अल्कीन, ठीक है। तो अल्कीन को हम लोग कैसे लिख देते हैं, ऐसे लिख दें R C H double bond C और ये आर आर डैश कर देते हैं, आर वन कर देते हैं, ठीक है। और ऑक्सीडेशन करवा देंगे, ठीक है। क्या लिख लेंगे, हॉट के एम एन ओ फोर। आ रहा बात समझ में, क्या लिख लेंगे, हॉट के। अच्छा, कहीं भी कोल्ड भी होता है, कोल्ड के एम एन ओ फोर भी, लेकिन यदि कहीं पे कुछ नहीं लिखा हुआ हॉट है या कोल्ड, तो हम उसको क्या मान करके चलेंगे, यस हॉट मान करके चलेंगे, सारा बताए हुए हैं, ठीक। तो ये हम क्या लिख दे रहे हैं यहाँ पे, हॉट के M N O four, oxidation कर देंगे। ऑक्सीडेशन करने का सिंपल तरीका क्या बताए थे, अच्छा और एक इसका तरीका है, ठीक है। पहले तो हम, ठीक है, और दूसरे तरीके से हम क्या बना सकते हैं, दूसरे तरीके में यदि हम क्या ले ले यहाँ पे O3 और H2O2, यानी ओजोनोलाइसिस, क्या करवा दे, ओजोनोलाइसिस। बस यहाँ पे जिंक नहीं लेंगे या डाइमिथाइल सल्फाइड नहीं लेंगे, जो कि उसको फर्दर ऑक्सीडाइज होने से रोक देता था, ठीक है, एल्डिहाइड ही लगा करके रह जाता था। बात समझ में आया, यानी कि एल्डिहाइड बन करके फर्दर फिर ऑक्सीडाइज हो जाएगा। जिंक लेते थे तो क्या हो जाता था, एल्डिहाइड या कीटोन तक में ही रुक जाता था, लेकिन यदि जिंक नहीं लेते थे तो क्या हो जाता था, फर्दर ऑक्सीडाइज हो जाता था, यानी कि कीटोन तो कीटोन में ही रह जाएगा, लेकिन एल्डिहाइड जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, यस CARBOXYLIC ACID में। बात समझ में आ रहा है। तो दोनों को, ये वाला पार्ट आपका किसका हो जाएगा, ओजोनोलाइसिस का, ठीक है। अब दोनों को करने का तरीका बस यहीं पे हम लिख देते हैं ओ और डबल बॉन्ड क्या कर देंगे, O dot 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 करके ऐसा हम क्या कर देंगे, तोड़ देंगे। बात समझ में आया, इस तरीके से तोड़ देंगे। और तोड़ने के बाद आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे भी मिलेगा टू आर सी एच ओ, ठीक है। और ये फर्दर ऑक्सीडाइज होकर के, मतलब यही के एम एन फोर के प्रेजेंस में क्या बन जाएगा, two R C double O H. Same, एकदम सेम सिचुएशन यहाँ पे भी बनेगा क्या, ये आपके पास रहेगा टू आर सी एच ओ और ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा, ठीक है। और ये क्या बन जाएगा, two R C double O H, क्या बन जाएगा यहाँ पे, CARBOXYLIC ACID. बात समझ में आया किस तरीके से हो रहा, फ्रॉम अल्कीन लिख लिए। अब नेक्स्ट देखते हैं हम लोग चौथा, फोर्थ वाला, ठीक है, फ्रॉम अल्काइन। फोर्थ देख रहे हैं, फ्रॉम, फ्रॉम अल्काइन, ठीक है। अल्काइन में क्या लेंगे, आ, या फिर हम इससे पहले हम देख लेते हैं अल्काइल हैलाइड का, ठीक है, फिर उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, अल्काइन का, ठीक है। तो फ्रॉम अल्काइल हैलाइड देख लेते हैं इसका, फ्रॉम अल्काइल halide, from alkyl halide, ठीक है। तो अल्काइल हैलाइड में क्या हो जाएगा, ये अपने पास मान लेते हैं आर एक्स है, इसका रिएक्शन किसके, किससे करवा देंगे, एम जी और ड्राई ईथर, किससे करवा देंगे, एम जी ड्राई ईथर। या फिर आपको कहीं पे लिखा हुआ मिल सकता है और फ्रॉम आर एम जी एक्स, ठीक है, फ्रॉम आर एम जी एक्स, बात वही हो गया। या हम क्या ले ले रहे हैं, सबसे पहले, अ, अल्काइल हैलाइड ले ले रहे हैं, उसका रिएक्शन आर एम जी एक्स के साथ करवा रहे हैं। आर एम जी एक्स यदि लिखा हुआ रहेगा तो हम क्या ले लेंगे, अल्काइल हैलाइड ले लेंगे। बात समझ में आ रहा है। तो ड्राई एम जी और ड्राई ईथर के साथ करवाएँगे तो क्या बन जाएगा, आर एम जी एक्स, ये रहेगा निगेटिव और ये रहेगा पॉजिटिव, पार्शियल आयोनिक और कोवेलेंट बॉन्ड दोनों रहता है। बात समझ में आया। और इसका रिएक्शन यदि, इसका रिएक्शन हम किसके साथ करवा दें, सी ओ टू के साथ, ठीक है, और दूसरा एच थ्री ओ प्लस, ठीक है, सी ओ टू के साथ करवा दे और एच थ्री। अच्छा, एक एक स्टेप में हम कर देते हैं। तो क्या होता था, nucleophilic addition reaction, nucleophilic addition reaction, ये ऊपर जाता था और ये वाला आर इस कार्बन पे, ठीक है, जिससे बन क्या जाता था R C double O minus, ठीक है, और यहाँ क्या जाएगा एम जी और एक्स, और ये डबल बॉन्ड क्या हो जाएगा ओ, ठीक है, और इसका रिएक्शन हाइड्रोलिसिस करवा देंगे, हाइड्रोलिसिस पे क्या बन जाएगा R C double bond O, और ये आ गया ओ एच, और साथ ही साथ बाहर क्या निकल जाएगा एम जी ओ एच, और ये रहेगा एक्स। तो यहाँ से भी आपको क्या मिल गया, CARBOXYLIC ACID. बात समझ में आ रहा किस तरीके से है। इसी का थोड़ा सा एक्सटेंशन पार्ट देख लेते हैं, यानी कि बी, इसी में हम लोग क्या कर सकते हैं, जैसे कि लिखा हुआ है सी एच फोर और पहला क्या डाल दे सी एल टू और H nu, C L two H nu के प्रेजेंस में करवा दे, और ये सी एल जो है वो ले ले वन इक्विवेलेंट, कितना ले ले वन इक्विवेलेंट, क्या बन जाएगा ये सी एच थ्री सी एल, क्या बन जाएगा C H three C L. Reaction फिर आगे एम जी और ड्राई ईथर, किसके साथ रिएक्शन एम जी और ड्राई ईथर, क्या बन जाएगा, yes Grignard reagent, that is C H three M G और C L, C H three M G और सी एल, ये निगेटिव और ये वाला पॉजिटिव वाला। बात समझ में आया। और इसका रिएक्शन किसके साथ हम करवा दें, यस सी डबल बॉन्ड ओ और ये डबल बॉन्ड ओ सी ओ टू, ये पहला ये और दूसरा H three O plus hydrolysis, ठीक है। तो एक कार्बन यहाँ और एक कार्बन यहाँ, टोटल कितना कार्बन दो, यानी कि जो CARBOXYLIC ACID बनेगा वो कितने कार्बन का, यस दो कार्बन का, ठीक है। ये वाला जाएगा ऊपर और ये अटैक इसका यहाँ पे, तो क्या बन जाएगा सी एच थ्री, ठीक है, C H three C double bond O और ये रहेगा ओ एच। बात समझ में आया किस तरीके से हो रहा है, क्लियर है, ठीक। और इसमें हम देख सकते हैं थोड़ा सा, थोड़ा सा और हम दिखा सकते हैं इसमें आपको ग्रिग्नार्ड पे ही।
ठीक है, क्या कर सकते हैं भाई, तो जैसे कि हम यहाँ पे ले ले बेंजीन रिंग के साथ, ठीक है, बेंजीन रिंग ले ले और किसका रिएक्शन करवा दे, ये Cl2 का, ठीक है, किसके प्रेजेंस में, FeCl3, ठीक है, या फिर डार्क भी लिखा हुआ रहेगा, डार्क, ठीक है, FeCl3, या फिर लिखा रहा है AlCl3, क्या बन जाएगा ये, यस, ये लिखा हुआ रहेगा, ठीक है, क्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन, और क्लोरोबेंजीन के फॉर्मेशन के साथ यहाँ क्या डाल देंगे, Mg, और थोड़ा सा यहाँ हीट देना पड़ेगा और THF लेना पड़ेगा। इस बार सॉल्वेंट के तौर पे ड्राई ईथर ना लेकर के हम क्या लेंगे, THF। बताए हैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पढ़ाते समय कि THF हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि जो ड्राई ईथर है यहाँ पे पार्शियल डबल बॉन्ड है, क्लोरीन का यहाँ पे रेजोनेंस है ये, ठीक है, पार्शियल डबल बॉन्ड है, जिसके कारण ये आसानी से ये बॉन्ड टूटेगा नहीं, और इसीलिए अपने को थोड़ा सा हीट और सॉल्वेंट के तौर पे अपने को क्या लेना पड़ता है, THF। आ रहा बात समझ में? तो जिससे ये है क्या बन जाएगा, ये इस प्रकार से बनेगा, यहाँ जाएगा Mg और ये Cl, ये निगेटिव और ये पॉजिटिव वाला, क्लियर। और फिर से रिएक्शन किसके साथ करवा देंगे, पहला CO2 यानी कि C डबल बॉन्ड O और डबल बॉन्ड O, ये यहाँ, और इसका अटैक कहाँ, यहाँ पे, और दूसरा में क्या करवा देंगे, H3O plus, जिससे क्या बन जाएगा, जिससे बन जाएगा बेंजोइक एसिड, ठीक है, बेंजोइक एसिड। बात समझ में आया? तो इस तरीके से देखें। अब पांचवा देख लेते हैं, फ्रॉम अल्काइन, मिटा दें, फ्रॉम अल्काइन। याद आ रहा आपको सारा कुछ? इसमें ग्रिग्नार्ड का भी आपको याद आ गया होगा कि किस प्रकार से ग्रिग्नार्ड का हम लोग रिएक्शन करवा रहे हैं, ठीक है। पांचवा देखेंगे हम लोग क्या, फिफ्थ फ्रॉम अल्काइन, अल्काइन, और इसका भी क्या होगा आपका, ऑक्सीडेशन ही होगा, इसका भी क्या होगा, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन। तो बताइए अभी तुरंत किए हम लोग, क्या ले लेंगे, आर और ये सी और ट्रिपल बॉन्ड सी, यही है ना अल्काइन का, ठीक है। और यहाँ हम ले लेते हैं आर डैश, क्या ले लेते हैं, आर डैश, क्लियर। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ, ऑक्सीडेशन होगा, क्या लिखा हुआ रहेगा, hot K M N O four, cold K M N O को क्या, बेयर्स रिएजेंट, याद है, ठीक है, उसका जरूरत नहीं है। यहाँ पे हम क्या ले रहे हैं, हॉट के एम एन ओ फोर, और जिससे क्या बन जाएगा, जिससे बन जाएगा R C double bond O और ये ओ एच, और साथ ही साथ क्या बनेगा, R dash C double O और ये एच। दो मोल क्या मिलेंगे अपने को, CARBOXYLIC ACID. कैसे रिजल्ट लाएँगे, आंसर। और सारा एसएमटी आज देख रहे हैं हम लोग, सारा क्या देख रहे हैं, एसएमटी, कितना सस्ता मजबूत टिकाऊ, कैसे एकदम आंसर फटाक से आएगा। तो ऑक्सीजन भाई यहाँ डबल बॉन्ड और ये लो ओ एच और ये सिंगल बॉन्ड ओ एच, और O2 और OH OH को करना है, यहाँ से सब बॉन्ड को तोड़ देना है, ठीक है। इधर वाले पार्ट में क्या जाएगा, R C double bond O OH, ठीक है। तो इस वाले पार्ट से क्या मिल गया, ये एक पार्ट से ये मिला और दूसरे वाले पार्ट से क्या मिला, ये आंसर। बात समझ में आ रहा है कैसे हो रहा है, ठीक है। इसी में एक चीज और हम देख सकते हैं, मिटा दे KMnO4 के साथ ही, ठीक है। ये हम मान लेते हैं ए है, ये अपना है ए, ऑक्सीडेशन ही बता रहे हैं, ठीक, मिटा दे, ठीक है। ये पार्ट ए है, हालाँकि ये अभी जो बताएँगे वो अल्काइन के साथ नहीं रहेगा, लेकिन KMnO4 के साथ है तो आप उसी में ऐड कर लीजिएगा बी पार्ट दे करके, ठीक है। ये देखेंगे जैसे कि ये अपने पास ये रहे, ये बेंजीन रिंग, ठीक है, ये सी, और यहाँ पे अपने पास रहे इस तरीके से, इस तरीके से, और यहाँ क्या रहे एच, यानी कि क्या अपने पास रहे अल्फा हाइड्रोजन। बेसिकली क्या प्रेजेंट रहा है, अल्फा हाइड्रोजन, और क्या दे दे आपको KMnO4, क्या दे दे KMnO4, ठीक है। ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सी डबल ओ एच में, बेंजोइक एसिड में। इलेवेंथ क्लास में पढ़े थे, इलेवेंथ क्लास में हम लोग पढ़े थे, ठीक है। कितना ही बड़ा यदि C H two C H two कुछ भी लिखा हुआ रहा है तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, यस किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सी डबल ओ एच में, ठीक है। देखेंगे एग्जांपल, जैसे कि सी एच थ्री, ये ऐसा बेंजीन रिंग, ठीक है, क्या लिखा हुआ है KMnO4, क्या बन जाएगा, yes C double O H, toluene है, ठीक है। इसी में सी एच थ्री, ये बेंजीन रिंग, ठीक है, और नीचे भी सी एच थ्री, क्या बोलते हैं इसको, पी जाइलिन, पैराजाइलिन बोलते हैं ना, पैराजाइलिन कॉमन नेम, ठीक है। और क्या KMnO4 के प्रेजेंस में क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा, सी डबल ओ एच, और नीचे भी सी डबल ओ एच, और इसको बोलते हैं टेरीथैलिक एसिड, क्या बोलते हैं, टेरी कॉमन नेम है थैलिक एसिड, ठीक है, टेरीथैलिक एसिड। बात समझ में आ रहा है। इसी में पैरा पे है तो अब क्या बोले, टेरीथैलिक एसिड, ठीक है। इसी में, इसी से रिलेटेड एक और एग्जांपल, ठीक है, इसी में यदि ऐसा आए, ये आपका बेंजीन रिंग और ये, ये देखिए अल्फा वाला है, हाइड्रोजन है, अल्फा हाइड्रोजन यहाँ प्रेजेंट है, है ना दोनों साइड। तो बस कुछ नहीं करना, जैसे जो भी कार्बन था C H two C H two वाला क्या कर दिए थे, कितना भी रहे उसको CARBOXYLIC ACID, तो इधर से भी अल्फा मिल रहा है, इधर से भी अल्फा मिल रहा है, ठीक है। क्या लिखा रहेगा, KMnO4, क्या कर देना है यहाँ पे benzene ring C double O H और ये C double O H answer. और इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं थैलिक एसिड, ठीक है, थैलिक एसिड। और ये क्या था आपका, टेरीथैलिक एसिड, क्या था ये, टेरीथैलिक एसिड। अब देखेंगे फ्रॉम डीईएम, ठीक है, मिटा दे, आगे बढ़े, ठीक है।
ठीक है, कितना नंबर हम लोग आ रहे हैं याद है? सिक्स्थ नंबर, ठीक है, कितना नंबर आ रहे हैं? सिक्स्थ नंबर। तो फ्रॉम डीईएम, भाई डीईएम क्या है? डाई इथाइल मेलोनेट, ठीक है, डाई इथाइल मेलोनेट ईस्टर है बेसिकली, डाई इथाइल मेलोनेट, ठीक है। तो जैसे कि एक थोड़ा सा हम आपको ये दे देते हैं, आ, किस तरीके से ये कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। जैसे कि ये अपने पास सी एच टू और ये होल एन, एन क्या हो सकता है? वन टू थ्री फोर कुछ भी, one two three four five six, sorry zero one two three four five six, और ये हम दे रहे हैं सी डबल ओ एच, और ये क्या दे रहे हैं? सी डबल ओ एच। तो ये कुछ एसिड्स के नाम आपके सामने आएँगे, यानी सी डबल ओ एच दो बार यदि लगा हुआ है तो इस तरीके से, और यहाँ पे कार्बन यदि जीरो हो जाए यानी कि क्या बन जाएगा ऐसे करके, यानी ये दोनों बॉन्ड आपस में आ जाएँगे, ठीक है। तो यदि n, ठीक है, ध्यान में रखना, यदि n बराबर जीरो वन टू, अच्छा यहाँ थोड़ा सा अपने को जगह चाहिए, थोड़ा सा जगह चाहिए इसलिए हम इसको नीचे लिखते हैं, ठीक है। तो n बराबर जो अपना हम दे रहे हैं, n बराबर zero one two three four five six, ठीक है। और ये क्या है? ओम्स गैप्स, ठीक है। फिर से हम लोग हीटिंग इफेक्ट जब पढ़ेंगे ना तब वहां हम लोग देखेंगे इसको दोबारा, अभी बस ये हम लोग देखेंगे कि कैसे आ रहा है। मै-, अ, मेलोनिक एसिड से आता है, इसीलिए बस हम एक इंट्रोडक्टरी आपको दे रहे हैं ताकि वहां पढ़ें दोबारा तो आपको थोड़ा सा याद रहे, थोड़ा फ्रेंडली रहे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? O M S G A P S, Ohm's gaps, ठीक है, याद रहेगा, ये देखेंगे, ठीक है। तो n बराबर यदि जीरो है, n बराबर जीरो, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? ऑक्सैलिक एसिड, पढ़े थे ना, ऑक्सैलिक एसिड, ऑक्सैलिक एसिड, ये तो हम लोग स्टार्टिंग नोमेनक्लेचर में ही जान लेते हैं, ऑक्सैलिक एसिड, ठीक है। यदि m यानी n बराबर वन रहेगा तो क्या हो जाएगा? मैन, अ, मेलोनिक एसिड, मेलोनिक एसिड, ठीक है। यदि s, तो s से क्या बनेगा? n बराबर यदि टू दे देंगे तो क्या बनेगा? सक्सिनिक एसिड, सक्सिनिक एसिड, ठीक है। यदि थ्री, n बराबर को हम लोग क्या दे देंगे? थ्री, तो ग्लूटेरिक एसिड, ठीक है। बात समझ में आ रहा है? यदि n बराबर फोर दे देंगे यहाँ, ठीक है, एडिपिक एसिड क्या बन जाएगा? एडिपिक एसिड। n बराबर यदि फाइव, n बराबर यदि फाइव दे देंगे क्या हो जाएगा? यस, ठीक है।
पैल्मेरिक एसिड, ठीक है, और एस सुबोरिक एसिड इसको कहते हैं, ठीक है, सुबोरिक एसिड, सुबोरिक एसिड। बात समझ में आ रहा है किस तरीके से चल रहा है, ठीक है, देख लेंगे इसको किस तरीके से जा रहा है। एन का वैल्यू हम जहां जहां जो लिखे हैं सब एसिड का यहाँ जो नाम है वो गया है। आ रहा बात समझ में? एक बार देखिए अच्छे से किस तरीके से जा रहा है। स्ट्रक्चर जो है वो हम लोग बना सकते हैं अपने से भी, ठीक है, लेकिन अपने को यहाँ पे कौन सा काम है, केवल मैलोनिक एसिड का। तो मैलोनिक एसिड से जो ईस्टर बना है दैट इज कॉल्ड, हम उसको क्या बोले हैं, डाई इथाइल मैलोनेट। क्या बोले हम लोग, डाई इथाइल मैलोनेट, ठीक है, नोट कर ले फिर बताते हैं, ठीक है, आ गया, मिटा दे। अच्छा एक चीज ये जो है इसको बस हम लोग क्या कर देते हैं, ये वाला है ना यही, तो इसका हम लोग क्या स्ट्रक्चर बना देंगे, ये हो जाएगा सी ओ ओ एच और ये एन का वैल्यू टू है तो ये क्या हो जाएगा सी एच टू का होल टू और ये सी ओ ओ एच। अब इसका यदि ईस्टर बने, ठीक है, इसका ईस्टर बने, ठीक है, इसका यदि क्या बना दे ईस्टर, तो क्या हो जाएगा सी एच टू, ठीक है, और वन रखना है ना, सॉरी टू नहीं वन, वही तो वन, ठीक, जिससे क्या बन जाएगा सी ओ ओ ई टी, और यदि सी ओ ओ ई टी तो यही आपका कहलाएगा क्या, डाई इथाइल मैलोनेट। क्या कहलाएगा, डाई इथाइल मैलोनेट, ठीक है, क्लियर है, नोट करें। दे अब, अब तो कुछ नहीं छूट रहा है। हाँ यहाँ पे बस पैमेलिक एसिड, स्पेलिंग थोड़ा सही कर लेंगे, पैमेलिक एसिड है ये, स्पेलिंग थोड़ा सही, ठीक है। Suberic acid, oxalic acid, malonic acid, succinic acid, glutaric acid, adipic acid, pimelic acid, suberic acid, ठीक है, देख लेंगे। तो अब हम लोग किससे बनाने जा रहे हैं, इसी से, डाइथाइल मैलोनेट से, ठीक है, जो कि क्या है, एक प्रकार का ईस्टर है, ठीक है। डाइथाइल मैलो-, मैनोलेट किस तरीके से हो रहा है, तो यहाँ पे जैसे हम लिख देते हैं C H two C double bond O O E T, और ये क्या है सी डबल बॉन्ड ओ और ये ओ ई टी, यही है ना। और इसको थोड़ा सा हम कन्वीनियंट के लिए क्या कर देते हैं, फुटिंग, आइसोटोपिक लेवलिंग कर देते हैं, ठीक है, क्लियर है किस तरीके से है। अच्छा और एक बात आपको यहाँ पे याद होगा कि ये जो ग्रुप है, ये वाला जो कार्बन है, ये आपको क्या मिल रहा है, एक्टिव मिथाइलिन ग्रुप है। क्या ये एक्टिव मिथाइलिन ग्रुप, देखेंगे ये यहाँ पे क्या था सी एच टू, याद आ रहा है, और ये C double bond O O E T, तो ये क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। क्या है ये, इलेक्ट्रॉन विड्रोइंग ग्रुप, और यहाँ भी क्या लगा हुआ है, ओ ओ ई टी, और ये भी क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रोइंग ग्रुप है ना, दोनों इलेक्ट्रॉन विड्रोइंग ग्रुप लगा हुआ है। तो इससे जो हाइड्रोजन निकलेगा वो बड़ा ही अच्छा, यानी कि तगड़ा एसिडिक हाइड्रोजन होगा, स्ट्रॉन्ग एसिडिक, ठीक है, एसिडिक हाइड्रोजन, एसिडिक हाइड्रोजन है, बड़ा आसानी से जो है H प्लस दे देता है, और निगेटिव जो बनेगा दोनों तरफ से क्या होगा, उसको स्टेबलाइज किया जाएगा, तो वो भी ध्यान में रखेंगे। और इसका रिएक्शन ध्यान से हम क्या लिख रहे हैं, सबसे पहले हम रिएक्शन करवा रहे हैं NaOET के साथ, Na plus O minus E T, और दूसरा यानी एक तरह से क्या हो गया, बेस ही हो गया, स्ट्रॉन्ग बेस हो गया एक तरीके से, ठीक है। दूसरा आर एक्स, और आर एक्स अल्काइल हैलाइड वैसा लेंगे जो S N one sorry S N two reaction देता हो, ठीक है। एस आर एक्स हम लोग कौन सा लेंगे, जो एस एन टू रिएक्शन देता हो, यानी कि जनरली वन डिग्री आर एक्स का हम लोग इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तीसरा क्या लेंगे, तीसरा H three O plus hydrolysis, और चौथा क्या करवाएँगे, चौथा हम भाई साहब हीट करवा देंगे, क्या करवा देंगे, हीट, ठीक है। और जिससे अपने को जो मिलता है रिजल्ट क्या मिलता है, R C double bond O, ये fourteen, sorry R C H two, R C H two, ये फोर्टीन और सी डबल ओ एच, यानी कि क्या बन गया आपका एसिड यहाँ पे बन गया। बात समझ में आया, किस प्रकार से अब इसका मैकेनिज्म होगा वो हम देखते हैं, ठीक है। तो मैकेनिज्म के लिए थोड़ा जगह चाहिए, आप नोट कर लीजिए इसको, हम मिटाते हैं इसको, ठीक है। मैकेनिज्म, मैकेनिज्म किस प्रकार से होगा, सबसे पहले क्या होगा, O माइनस ई टी का रिएक्शन, और O माइनस ई टी किसको लेगा, यस इसको, और रिएक्शन क्या कहलाएगा, एसिड बेस रिएक्शन, क्या कहलाएगा, एसिड बेस रिएक्शन। माइनस क्या होगा, माइनस ETOH, माइनस क्या हो जाएगा, यस ETOH, जिससे बन क्या जाएगा CH2 नेगेटिव C, ठीक है, CH2 sorry CH negative C double bond O O E T, और यहाँ का C double bond O O E T. Clear है। दूसरा रिएक्शन कोऑर्डिनेट क्या था, आर एक्स, ठीक है, आर एक्स, और यहाँ हम आर एक्स कौन सा लेंगे, आर एक्स जो लेंगे वो क्या रहेगा, जो क्या करवाए एस एन टू रिएक्शन दे। आर एक्स हम कैसा लेंगे, एस एन टू रिएक्शन जो देता हो। आ रहा बात समझ में, क्लियर है। और ये क्या है, ये काफी स्टेबल एनायन है, ठीक है, स्टेबल एनायन है, यानी कि ये क्या हो जाएगा, यस, बात समझ में आ रहा है, कैसा है, रेजोनेंस स्टेबलाइज एनायन, ठीक है, रेजोनेंस स्टेबलाइज एनायन, ठीक है। और ये हम कैसा लेंगे, जो SN2 रिएक्शन देता हो। तो बेसिकली ये क्या नजर आएगा, ये वाला टूट के यहाँ पे एक्स पे और ये वाला निगेटिव यहाँ पे, ठीक है, जिससे आपको क्या नजर आएगा, ये नजर आएगा आर सी, ठीक है, एच और ये सी ओ ओ ई टी और ये सी ओ ओ ई टी। बात समझ में आया किस प्रकार से हो रहा है। अगला स्टेप क्या था, hydrolysis, S three O plus और एस्टर के साथ हाइड्रोलिसिस कर देंगे, क्या बन जाएगा, एसिड, सही बोले, R C H C double O H और ये सी डबल ओ एच, और दो एसिड एक साथ तो नहीं रहेगा, थोड़ा सा हीट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, सी ओ टू बाहर, ठीक है, तो माइनस सी ओ टू और माइनस सी ओ टू होने से क्या बन जाएगा, R C H two C O O H, और ये था आपका 14 वाला, ठीक है, ये था आपका 14 वाला, ठीक है, ये आपका 14 वाला, that is the final result. बात समझ में आया किस प्रकार से हो रहा है। तो ये हम लोग कुछ क्या देखें, प्रिपरेशन मेथड ऑफ क्या, CARBOXYLIC ACID. अब हम लोग देखते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, केमिकल प्रॉपर्टीज, ठीक है, केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ क्या, CARBOXYLIC ACID. नोट करें इसको, ठीक है। अब क्या देखेंगे, केमिकल प्रॉपर्टीज। शॉर्ट ट्रिक याद आ रहा है, सस्ता मजबूत टिकाऊ, कैसे कैसे हम लोग आंसर ला रहे हैं डायरेक्ट, वो ध्यान में रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है आपको एग्जाम के लिए, बहुत जरूरी है उसका, ठीक है। क्या देख रहे हैं आप, chemical properties of CARBOXYLIC ACID, ठीक है, chemical properties of CARBOXYLIC ACID, ठीक। तो सबसे पहला देख रहे हैं, सबसे पहला जिसमें हम लोग एसिड बेस रिएक्शन देखेंगे। क्या देखेंगे, acid base reaction, acid base reaction, ठीक है। जैसे कि ये है क्या अपने पास R C double bond O और ये ओ एच एसिड है, इसका रिएक्शन किसके साथ करवा दें, ठीक है, Na सोडियम ले ले, ठीक है, या फिर हम क्या ले ले, सोडियम ले ले, या फिर हम क्या ले ले, पोटेशियम और के, या फिर इसके जगह क्या मिले NaH, ठीक है, और क्या यहाँ पे लिख सकते हैं KH, ऐसा मिल जाए, या फिर कोई बेस ले ले जैसे कि, ठीक है, ये भी हालांकि बेस ही तरह काम है, और ऐसे हम ले सकते हैं NaOH, या फिर क्या लिख सकते हैं हम लोग KOH, ऐसा यदि लिखा हुआ मिले, बात समझ में आ जाए, ठीक है, या फिर, अ, क्या ले ले NaNH2, NaNH2 या फिर KNH2, ऐसा लिखा हुआ मिले, ठीक है, सारा क्या करेगा, एसिड बेस रिएक्शन ही करवा देगा। अच्छा हम एक काम करते हैं ना, इसको अलग से लिख देते हैं, NaNH2 यहाँ लिख देते हैं। NaNH2 और KNH2 ठीक है? क्या बन जाएगा ये? R C double bond O O minus और Na plus, ठीक है? और यदि हम यहाँ पे क्या ले लें? NaOH सोडियम हाइड्रोक्साइड या फिर ले ले पोटासियम हाइड्रोक्साइड, वही एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगा, ठीक है? और क्या बन जाएगा आपका? यहाँ Na plus या फिर K plus भी हो सकता है इसके जगह, यहाँ भी बन जाएगा R C double O O minus N A plus और साथ ही साथ इसके जगह K plus भी हो सकता है। बात समझ में आया? दूसरा हम लोग देख रहे हैं ड्राई डिस्टिलेशन, ठीक है? दूसरा क्या देखेंगे? ड्राई डिस्टिलेशन पढ़ चुके हैं ना? और एसिड बेस रिएक्शन तो आप लोग क्लास एट नाइन में ही पढ़ने लग जाते हैं, ठीक है? टेंथ में तो चैप्टर भी एसिड बेस एंड सॉल्ट याद होगा। तो दूसरा वाला, दूसरा क्या देख रहे हैं? ड्राई डिस्टिलेशन, ड्राई डिस्टिलेशन, ठीक है? याद आ रहा है ड्राई डिस्टिलेशन, बहुत पहले पढ़ चुके हैं, ठीक? तो क्या करते हैं भाई साहब, ये एसिड है R C double bond O H, यही है ना? एसिड को क्या करेंगे, बस थोड़ा सा हम लोग हीट कर देते हैं, क्या कर देते हैं, हीट कर देते हैं, ठीक है? तो हीट करने, हीट, अच्छा किसके प्रेजेंस में हम लोग यदि ले ले सी ए ओ, क्या ले ले सी ए ओ, या फिर आपको लिखा हुआ क्या मिल जाए सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, क्या लिखा हुआ मिल जाए सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, तो क्या बन जाता है, यहाँ पे बन जाएगा R C double bond O, salt बन जाएगा, ठीक है, ओ सी ए प्लस और ये R C double bond O दो मोल के साथ ओ, और ये ऐसा, और ये माइनस और ये माइनस, और फिर ये आगे क्या बन जाता है, माइनस क्या होता है C S C O three, minus क्या हो जाता है C S C O three, heat कर देने पे कैल्शियम कार्बोनेट बाहर, कैल्शियम कार्बोनेट कहां से बाहर हो जाएगा, ये वाला पार्ट, ठीक है, ये वाला पार्ट। तो फिर यहाँ पे अपने को क्या मिल जाएगा, R C double bond O और ये आर डैश, ठीक है, ये आर लेते हैं, अपने को क्या मिल गया, कीटोन। तो ये एक तरह से एसिड से, ठीक है, कीटोन बनाने का भी हो गया, एसिड से क्या बन गया, कीटोन। बात समझ में आ रहा है किस तरीके से चल रहे हैं हम लोग, क्या हो गया, ड्राई डिस्टिलेशन, ठीक, इसी में, इसी में, ठीक है, इसी में, इसी में यदि हम क्या करवा दें, जैसे कि ये लिखा हुआ है C S three C double bond O H और क्या लिखा हुआ है सी ए ओ, या फिर लिखा हुआ रहा है सी ए ओ एच का होल टू और हीट, क्या लिखा रहा है हीट, तो हम डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, पहले तो क्या बनेगा आपका, डायरेक्ट तो लिख सकते हैं क्या सी एस थ्री, ठीक है, C S three C double bond O और ये सी एस थ्री एसीटोन, एसीटोन। लेकिन सबसे पहले क्या होगा, ये CaO या फिर CaOH के होल टू के प्रेजेंस में क्या बनेगा, CH3 C double bond O O minus C A plus two. अच्छा, इससे पहले वाले में भी यदि प्लस लिखे होंगे तो प्लस टू कर दीजिएगा, ठीक है। ओ माइनस ये ऐसा और ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये सी एच थ्री, यहाँ से बाहर क्या हो जाएगा, ठीक है, ये पूरा कैल्शियम कार्बोनेट हीट करने पे minus C A C O three P P A के फॉर्म में बाहर हो जाएगा। बात समझ में आ रहा है किस प्रकार से चल रहे हैं। अब इसी में, ठीक है, एक देख लेते हैं तीसरा, आ, सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट, उसको सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट भी कहेंगे। बात समझ में आया, सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट तीसरा नंबर, तो वो एक प्रकार से टेस्ट भी रहेगा, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट ये भी पढ़ चुके हैं, जीओसी जब पढ़ रहे थे उसी समय एसिड बेस रिएक्शन पढ़ाए थे ना, हाँ, तब हम लोग क्या देखे थे, सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट। तो तीसरा देख रहे हैं सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट, ठीक है, acid R C double bond O O H का रिएक्शन सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, sodium bicarbonate N A H S O three, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन होगा, क्या बन जाएगा ये, ये तो बाहर क्या निकल जाएगा, ये, ये बनेगा आर सी। ध्यान से देखेंगे ये टेस्ट करवाया हुआ आपको सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट, तो ये double bond O O minus, ठीक है, और क्या निकल जाएगा यहाँ, सॉरी एन ए, हाँ एन ए प्लस, ठीक है, सोडियम हाइड्रोजन, सॉरी ये एसओ थ्री क्यों लिख दिए भाई, सीओ थ्री होगा ना, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है, तो ये बनेगा और साथ ही साथ H कहाँ आ जाएगा यहाँ पे, जिससे क्या बन जाएगा H two C O three, H two C O three carbonic acid, carbonic acid ये बन जाएगा, ठीक है, कार्बोनिक एसिड। और ये क्या बन गया, उसका सॉल्ट बन गया, सॉल्ट ऑफ एसिड, ठीक। अब यहाँ से ये जो है क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा किसमें, CO2 और H2O में, ठीक है, ये किसमें टूट जाएगा, CO2 और H2O में। और ये CO2 जो है वो क्या करता है, ये CO2 पास करवा देंगे हम लोग किससे, लाइम वाटर से, लाइम वाटर, तो लाइम वाटर क्या हो जाएगा, टर्न्स मिल्की, ठीक है, लाइम वाटर टर्न्स मिल्की, तो जिससे ये पता चल जाता है कि कार्बन डाइऑक्साइड ही है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड ही लाइम वाटर मिल्की करता है, और कार्बन डाइऑक्साइड यदि है इसका मतलब है वो कहाँ से आया होगा, एच टू सी ओ थ्री से ही आया होगा, और एच टू सी ओ थ्री जो है यदि बन रहा है इसका मतलब ये sodium by sodium hydrogen carbonate है, ठीक है, तभी क्या बनेगा H two C O three, clear है। और ये भी बताए थे कि कौन कौन सा एसिड जो है वो सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट देता है।
ठीक है, तो एसिड बेस रिएक्शन में याद है, ये मान लेते हैं एसिड है, ये बेस है, तो क्या बन जाता था इसका कॉन्जुगेट एसिड, ठीक है, और इसका क्या बन जाता था कॉन्जुगेट बेस, ठीक है, बी का क्या बन जाएगा, बी ए कॉन्जुगेट एसिड, और ये मान लेते हैं ए कॉन्जुगेट बेस बन जाता था। तो क्या बोल देते हैं कि ये रिएक्शन जो है स्पॉन्टेनियस इन फॉरवर्ड डायरेक्शन कब होगा, जब इस साइड का स्ट्रॉन्ग, इस साइड का जो एसिड है वो स्ट्रॉन्गर होगा, किससे, जो इस साइड कॉन्जुगेट एसिड बन रहा है उससे, तभी ये रिएक्शन क्या होगा, spontaneous in forward direction. Otherwise क्या हो जाएगा, स्पॉन्टेनियस इन बैकवर्ड डायरेक्शन, या फिर उसको क्या बोलेंगे, नॉन स्पॉन्टेनियस। बात समझ में आ रहा है? तो ये वाला भी अब इसमें तो सारा लिखवाए हैं हम, लेकिन क्या सस्ता मजबूत और टिकाऊ यही बताए थे, एसिडिक ऑर्डर लिखवाए थे, आपको याद होगा तो जीओसी में एसिडिक ऑर्डर, ठीक है, बेंजीन सल्फोनिक एसिड याद आ रहा है, ठीक, फॉर्मिक एसिड, CARBOXYLIC ACID याद आ रहा है, फेनॉल, अल्काइन, ये सब था पूरा उसमें मिला हुआ, तो जिसमें हम बताए थे कुछ नहीं करना है, ठीक है, जिसके नाम के पीछे एसिड नजर आ रहा है वो ये रिएक्शन देगा सोडियम कार्बोनेट टेस्ट का, और जिसके नाम के पीछे एसिड नहीं नजर आ रहा, जैसे कि फेनॉल एसिडिक है, ठीक है, लेकिन नाम के पीछे एसिड नहीं है, मतलब ये टेस्ट नहीं देने वाला, ठीक है, अल्काइन नहीं देने वाला है, वाटर नहीं देने वाला है। बात समझ में आया, क्लियर है क्या चल रहा है ये, ठीक, यानी कि जिसके नाम के पीछे क्या लगा हुआ है, एसिड, फॉर्मिक एसिड हो गया, CARBOXYLIC ACID हो गया, बेंजीन सल्फोनिक एसिड हो गया, ठीक है, कोई भी एसिड हो गया, पिक्रिक एसिड हो गया, सारा जो है वो सोडियम का बाइकार्बोनेट टेस्ट देगा। क्लियर है, ये भी आपके सामने एक बार आ गया। थर्ड हो गया सोडियम कार्बोनेट टेस्ट। फोर्थ मिटा दे, स्टेरिफिकेशन अब देखते हैं, ठीक है, फोर्थ में क्या देखेंगे, स्टेरिफिकेशन, काफी चर्चा हो चुका है इस पे भी, ठीक है, ईथर वाले चैप्टर में, अल्कोहल ईथर चैप्टर में। फोर्थ, फोर्थ, ठीक है, फोर्थ में क्या देख रहे हैं, स्टेरिफिकेशन, स्टेरिफिकेशन, ठीक है, स्टेरिफिकेशन। तो स्टेरिफिकेशन में क्या हुआ था, एसिड का reaction, R C double bond O H, याद है किसके साथ, आर ओ एच के साथ, ठीक है, ये हम ले लेते हैं ओ एच और ये आर डैश, और थोड़ा सा क्या ले लिए थे, एच प्लस, और क्या था, हीट, थोड़ा सा यही है ना, एच प्लस और या फिर कॉन्क H two S O four, ऐसा भी आपको लिखा हुआ मिल सकता है, एच प्लस या ऐसा ही लिख देते हैं कॉन्क H two S O four, ठीक है, कॉन्क H two S O four क्या बन जाता है, ये बन जाएगा R C double bond O O और ये आर डैश, ठीक है, बेसिकली बाहर क्या कर देंगे, पानी, वाटर क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। बात समझ में आया। इसी में, इसी में इसका हम ये ए पार्ट ले लेते हैं बी, यदि हम R C double bond O और सी एल ले लिए, एसिड हैलाइड डेरिवेटिव, एसिड का डेरिवेटिव है, याद आ रहा है आपको, एसिड यदि हम क्या ले लिए, हैलाइड, और उसके बाद भी रिएक्शन हम ओ एच ओ यानी कि अल्कोहल, ठीक है, एच ओ आर डैश के साथ यदि हम करवाते हैं तो फिर क्या बन जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा, एस एन ए ई, पढ़े हैं ना, एस एन ए क्या बन जाएगा, R C double bond O, O ये आर डैश, ईस्टर का फॉर्मेशन होगा। क्या बनेगा, ईस्टर का फॉर्मेशन, ठीक, नोट करें। अब इसमें हम लोग सी पार्ट देख लेते हैं, ठीक है। यदि हम इसमें क्या देख ले, थोड़ा सा आपको एमाइड ले ले, सॉरी, या फिर हम ये ले लेते हैं एमोनिया ले ले, या कुछ भी इस प्रकार, या फिर हम इसका करवा देते हैं एसिड डेरिवेटिव, एसिड एनहाइड्राइड के साथ। यदि हम रिएक्शन करवा दे एसिड एनहाइड्राइड के साथ, एसिड के साथ देखें, एसिड हैलाइड के साथ देखें, ठीक है, ये क्या है अपना एसिड हैलाइड, ठीक है। अब सी पार्ट एक हम लोग देख रहे हैं, that is R C double bond O, O C double bond O और ये आर, और क्या लिख रहे हैं यहाँ पे आर ओ एच, ठीक है, ऐसा एसिड एनहाइड्राइड के साथ, ठीक है। अब एसिड एनहाइड्राइड के साथ हम लोग क्या करवा रहे हैं, स्टेरिफिकेशन, स्टेरिफिकेशन, ठीक है, क्या हो जाएगा, इसका वाला ये वाला जाएगा ऊपर, ये वाला आएगा यहाँ पे, और ये वाला पार्ट क्या हो जाता है, बाहर, बाहर निकल जाएगा, ठीक है। और जिससे क्या बन जाएगा, ये R C double bond O, O R dash, यदि इसको डैश लेकर रखें तो ये डैश हो जाएगा। बात समझ में आया, क्लियर है किस प्रकार से हो रहा है, ठीक है। अगला हम लोग लिखेंगे, फोर्थ हो गया ये, इसमें भी तीन पार्ट हम लोग देख लिए, क्योंकि बोले भी थे ऐसे डेरिवेटिव भी हम लोग कुछ कुछ देख लेंगे, ठीक है। तो फिफ्थ देखेंगे अब हम लोग, पांचवा, फिफ्थ केमिकल प्रॉपर्टीज में पांचवा देख रहे हैं। और ध्यान से सारा एक प्रकार से आपका क्या हो रहा है, रिवीजन टाइप चल रहा है। आगे देखेंगे reaction with SOCl2, reaction with SOCl2, ठीक है, SOCl2 ले ले, या फिर हम क्या ले ले, PCl5 ले ले, आ रहा बात समझ में, या फिर हम क्या ले ले, PCl5, ठीक है। तो ये अपना क्या है, R C double bond O, और ये क्या है, O H, R C double bond O, और क्या रहेगा, ओ एच, ठीक। और रिएक्शन किसके साथ, SOCl2 के साथ, और यदि SOCl2 के साथ रहेगा तो minus H C L minus S O two, याद आ रहा है, minus H C L minus S O two, क्या बन जाता था ये, ये बन जाता था R C double bond O और ये सी एल, क्या बन जाता था, R C double bond O C L, acid halide का एसिड क्लोराइड, एसिड क्लोराइड का फॉर्मेशन होता था, ठीक है। शॉर्ट तरीका क्या था, कुछ नहीं भाई, H और Cl बाहर निकाल दो, ठीक है, H और Cl यानी कि सिंपल OH हटा के Cl लगा दो। क्या करना है, OH हटा करके Cl लगाना है, ठीक है। जैसे कि S डबल बॉन्ड O और ये क्या है Cl, ठीक है, और ये क्या रहेगा Cl, ठीक है, ये क्या रहेगा Cl और ये क्या रहेगा SOCl2, यही है ना SOCl2। समझ में आ रहा है किस तरीके से, थोड़ा सा और इधर लिख देते हैं SOCl2, ठीक है, ऐसा लिख देते हैं। तो ये S डबल बॉन्ड O, ये Cl और ये Cl, तो ये वाला पार्ट SO2 और ये वाला पार्ट HCl गया, क्या बन जाएगा वो, ये वाला R C double O C L। बात समझ में आ रहा है, क्लियर है। इसी में, इसी में यदि हम चाहें तो PCl5 के साथ भी करवा सकते हैं reaction, same product is same, ठीक है, प्रोडक्ट क्या आएगा सेम, लेकिन बाहर निकलेगा POCl3 माइनस POCl3 और माइनस हो जाएगा HCl, ये ध्यान में रखेंगे। यानी साइड प्रोडक्ट इसमें क्या आएगा HCl SO2, इसमें आएगा POCl3 HCl। पढ़ चुके हैं, याद आ रहा है कि नहीं आपको, किसमें पढ़े थे, यस अल्काइल हैलाइड में। किसमें पढ़े थे, अल्काइल हैलाइड में। मिटा दें, ठीक। फिफ्थ नंबर देख लिए, ओके, समझ में आ रहा है किस तरीके से चल रहा है, क्या चल रहा है, ठीक है। इसका एक हम क्वेश्चन कर लेते हैं इसी से रिलेटेड, ठीक है। जैसे कि आपको मिल जाए कि ये बेंजीन है, ठीक है, बेंजीन, इसका रिएक्शन हम किसके साथ करवा दे रहे हैं, जैसे हम ले ले रहे हैं ये वाला रिएक्शन तो हम लोग एरोमेटिक में पढ़ेंगे, लेकिन बस हम यहाँ लिख दे रहे हैं, ठीक है। क्या ले रहे हैं, Friedel Craft C H C L three और साथ ही साथ आपका क्या रहेगा A L C L three, ठीक है, लिविस एसिड के तौर पे रहेगा। आ रहा बात समझ में किस तरीके से ये चल रहा है, ठीक है, C H three C L, आ रहा बात समझ में, जिससे आपका क्या बन जाएगा टॉलिन, जिससे क्या बन जाएगा टॉलिन। ये एरोमेटिक में रिएक्शन पढ़ेंगे, यहाँ से यहाँ एरोमेटिक में पढ़ेंगे, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है SOCl2 और क्या लिख देगा PCl5, क्या करना है अपने को, बना देना है ये इस प्रकार से CH2 और ये Cl, यही बनेगा क्या CH2Cl, ये बनेगा नहीं, गड़बड़ है। क्या करेंगे यहाँ पे, सबसे पहले जैसे ही टॉलिन बना, ठीक है, एक सेकेंड, जैसे ही टॉलिन बना हम लोग क्या करेंगे, इसका ऑक्सीडेशन किसके साथ, यस हॉट K M N O four के साथ, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा सी डबल ओ एच में, सी डबल ओ एच का S O C L two के साथ या फिर पी सी एल फाइव के साथ करवा देंगे, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये सी एल।
समझ में आया किस प्रकार से चल रहा है? अब अब इसमें और हम थोड़ा एक्सटेंड कर रहे हैं, एसिड क्लोराइड बन गया, ठीक है। अब इसमें हम डाल रहे हैं H2, ठीक है, PDC, H2PDC, याद आ रहा है? इसको क्या बोले थे? लिंडलार्स कैटलिस्ट। और ये यहाँ से एसिड क्लोराइड में यदि लिंडलार्स कैटलिस्ट डाला हुआ है, रोजमंड रिएक्शन, नेम्ड रिएक्शन पढ़े थे हम लोग, रोजनमंड रिएक्शन, याद आ रहा है? यस, वो हो जाएगा। और जिससे क्या बन जाएगा? जिससे बन जाएगा एल्डिहाइड वाला, फॉर्मल सॉरी बेंजल्डिहाइड, ठीक है। ये क्या था? रोजनमंड रिएक्शन, लिख लीजिएगा यहाँ से यहाँ जो था रोजनमंड रिएक्शन है, ठीक है, जो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। बात समझ में आया? नोट करें। फिफ्थ अपना हम लोग कंप्लीट किए, और ये कन्वर्जन भी हो जाएगा बेंजीन से, बेंजीन से बेंजल्डिहाइड, एक प्रकार से क्या हो गया, ये आपका कन्वर्जन भी हो गया, ठीक है। चलिए मिटा दे, ठीक ठीक, किस प्रकार से हो रहा है CARBOXYLIC ACID, पूरा हम लोग देख रहे हैं एक एक रिएक्शन, ठीक है। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, एक अलग से इसको हीट कर रहे हैं, केवल यहाँ हम लोग हीट करेंगे तो लिख देंगे हम लोग क्या, हीटेड एलोन, क्या लिख देंगे, हीटेड एलोन, ठीक है। कितना नंबर हम लोग देख रहे हैं, सिक्स्थ वाला, सिक्स, हीटेड एलोन, केवल हम लोग क्या कर रहे हैं, हीट करने का काम कर रहे हैं। बात समझ में आया? तो हम क्या कर रहे हैं, R C double bond O O H और ये R C double bond O O H, दो मोल ले रहे हैं, ठीक है। अंडरस्टूड रहेगा कितना मोल, दो मोल। थोड़ा सा एसिडिक मीडियम और ये हीट करेंगे, जिससे बाहर क्या निकल जाएगा, बाहर निकल जाएगा ये वाला पार्ट, ठीक है, बाहर निकल जाएगा आपका ये वाटर, क्या बाहर निकल जाएगा आपका वाटर, तो ये H और इसका क्या OH माइनस कर देंगे पानी, और जिससे बन जाएगा R C double bond O C double bond O और ये R, that is acid anhydride, क्या बन जाएगा, एसिड एनहाइड्राइड। बात समझ में आ रहा है किस प्रकार से चल रहा है, ठीक है। मैकेनिज्म यदि हम इसका देखें, थोड़ा सा मैकेनिज्म देखें तो R C double bond O और ये ओ एच, सबसे पहले किसका अटैक, H plus का, तो H plus कहाँ जाएगा, यहाँ पे, जिससे क्या बन जाएगा R C double bond O H और यहाँ पे प्लस ये बनेगा ओ एच। समझ में आ रहा है किस तरीके से चल रहा है, हाँ क्लियर है, ठीक है। अब, अब इसका दूसरा वाला पार्ट, दूसरा वाला जो पार्ट था, यानी कि अब reaction R C double bond O और ये ओ एच, दूसरा वाला जो पार्ट है वो क्लियर। अब ध्यान से यहाँ रिएक्शन ध्यान से, ये वाला जाता है ऊपर, यानी ओ पे क्या आ जाएगा निगेटिव, और ये वाला पार्ट अपने को ले जाएगा न्यूट्रल करने के लिए ऊपर, यानी कि ये तो न्यूट्रल ओ एच और यहाँ क्या बनेगा पॉजिटिव, और ये वाला जो ऑक्सीजन पे निगेटिव आएगा उसका अटैक इस कार्बन पे, क्लियर? उसका अटैक इस कार्बन पे, लेकिन इस पे क्या आएगा, कार्बन पे पॉजिटिव, और कार्बन पे पॉजिटिव आएगा तो ये अपना लोन पेयर क्या करेगा, यस बैक बॉन्डिंग, जिससे बनेगा क्या, ध्यान से, जिससे ये आपको नजर आएगा आर सी ओ एच, ऊपर में ओ एच और ये वाला ओ एच भी है, तो ये हम दे दिए ओ एच यहाँ बगल में, यहाँ क्या होगा, ये जुड़ा रहेगा ओ से, और ओ के साथ क्या रहेगा, ये वाला यहाँ पे रहेगा double bond O, double bond हो गया ना, ये रहेगा सी और डबल बॉन्ड ओ, और इससे जुड़ा हुआ रहेगा हाइड्रोजन जिस पे रहेगा पॉजिटिव, और बगल में क्या रहेगा आर। समझ में आ रहा है किस तरीके से। अब क्या होगा, ये वाला हाइड्रोजन हट करके निकल करके चला जाता है इसके लोन पेयर पे, ठीक है, जिससे, जिससे क्या बन जाता है आर सी ओ एच, और ये रहेगा ओ एच एच पॉजिटिव, और ये ओ सी, ये रहेगा आर डबल बॉन्ड ओ, कुछ ऐसा, और इससे बाहर क्या निकलेगा, पानी, वाटर बाहर, और ये जो डबल ओ का लोन पेयर है वो फिर यहाँ पे क्या करेगा, अटैक, क्योंकि वाटर बाहर निकलेगा तो यहाँ पॉजिटिव और फिर ये बैक बॉन्डिंग, जिससे, जिससे क्या बन जाएगा आपका माइनस एच टू ओ, और जिससे बन जाएगा R C double bond O, ये एच और यहाँ पे पॉजिटिव, और ये बनेगा O C double bond O और ये बनेगा आर, और यहाँ से क्या निकल जाएगा एच, और जिससे बन जाएगा R C double bond O, O C double bond O और ये are, that is acid anhydride. ठीक है, क्या बन गया आपका एसिड एनहाइड्राइड। समझ में आ रहा है किस प्रकार से हो रहा है, कैसे चल रहा है, नोट करें। ठीक है, मिटा दे। ठीक, सिक्स तक अपना हो गया। सेवेंथ देखेंगे। ठीक है, सेवेंथ बार बार कह रहे हैं, सारा कुछ एक तरीके से क्या हो रहा है आपका रिवीजन, तो इंपॉर्टेंट है। और ये वाला देखेंगे क्या है, ये एसिड, जैसे आर सी डबल बॉन्ड और ये ओ एच, और इसका रिएक्शन एन एच थ्री के साथ, एमोनिया के साथ, ठीक है, एमोनिया के साथ, तो ये तो एसिड की तरह एक्ट करेगा, और ये कैसे एक्ट करेगा, बेस की तरह। माइनस क्या कर देंगे, minus H O H, sorry हाँ माइनस, सॉरी माइनस तो यहाँ हम इसका सॉल्ट बना देंगे, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा, ये एच तो निकल जाएगा, क्या बन जाएगा R C double bond O, O पे माइनस और N, N H four plus, ये बन जाएगा, ठीक है। और इसको यदि हम थोड़ा सा हीट कर दें, थोड़ा सा हीट कर दें तो माइनस हो जाता है एच ओ एच, और एच ओ एच माइनस होने के बाद ध्यान से ओ यहाँ से और एच टू यहाँ से, जिससे बन जाता है R C double bond O और एन एच टू, एमाइड का फॉर्मेशन हो जाता है भाई साहब, ध्यान से किसका फॉर्मेशन हो जाता है, एमाइड का, इंपॉर्टेंट है। और यदि एमाइड से यदि हम इस्तेमाल कर ले यहाँ पे डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स ई टू वाला, ठीक है, यानी कि POCl3 delta, या फिर हम इस्तेमाल कर सकते हैं कौन सा, AL2O3 delta, ठीक है। और हम लोग बताइए क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, याद है, यस P2O5, P2O5 delta, ठीक है। तो यहाँ से फिर से माइनस क्या हो जाएगा, एच ओ एच, माइनस क्या हो जाएगा, एच ओ एच, ठीक है। एच टू यहाँ से और ओ यहाँ से, H2 यहाँ से और O यहाँ से, ठीक है, बन क्या जाएगा? R C triple bond N, alkyl cyanide बन जाएगा, अल्काइल साइनाइड बन जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा हम समराइज रूप में लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है, मिटा देते हैं, ठीक है। क्या लिख सकते हैं हम थोड़ा सा यहाँ पे कि जैसे कि रिएक्शन किसके साथ था आपका, एसिड के साथ ही, तो ये R C double bond O और ये ओ एच, यही था ना। और जैसे रिएक्शन हम सबसे पहले किसके साथ करवाए थे, याद है, स्टेरिफिकेशन वाला, यानी कि R O H, R O H और एच प्लस, ठीक है, क्या बन गया था आपका, R C double bond O, O और ये आर, ईस्टर बन गया था, ठीक है। फिर उसके बाद रिएक्शन किसके साथ, याद आ रहा है किसके साथ, S O C L two, S O C L two या फिर ले ले पी सी एल फाइव, क्या बन जाएगा, R C double bond O C L, ठीक है। उसके बाद रिएक्शन एसिड का किसके साथ, एच प्लस डेल्टा, ठीक है, एच प्लस और डेल्टा, और यहाँ पे हम कितना मोल ले लेंगे, दो मोल, कितना मोल ले लेंगे, दो मोल, ठीक है, इस वाले रिएक्शन के साथ दो मोल, याद रखना है, इसको कितना लेना है, दो मोल, फिर से कह रहे हैं, नोट कर लीजिएगा कॉपी में, क्या बन जाएगा, R C double bond O, O अभी तुरंत रिएक्शन देखें, डबल बॉन्ड ओ और ये आर, एसिड एनहाइड्राइड, क्या बन गया, एसिड एनहाइड्राइड। और यहाँ अभी तुरंत हम देखें फोर्थ वाला एन एच थ्री और डेल्टा, एन एच थ्री और डेल्टा क्या बन गया, amide, R C R C double bond O N H two, और यही तो है एसिड डेरिवेटिव सारे, क्या है एसिड डेरिवेटिव्स, क्या बन गया, ester, ester, acid, acid halide, ठीक है, क्या बन गया, एसिड एनहाइड्राइड, ठीक है, और साथ ही साथ क्या बन गया, एमाइड, यानी कि क्या बन गया आपका, मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ, ठीक है, क्या, एसिड डेरिवेटिव्स, ठीक है, method of preparation of acid derivative, ये आपका आ गया है। बात समझ में आया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, सारा समराइज करके लिख दिए एसिड डेरिवेटिव वाला, सेवेंथ नंबर, ठीक है, सेवेंथ नंबर नेम्ड रिएक्शन है, पढ़ चुके हैं, ठीक है, नेम्ड रिएक्शन में ही पढ़े हैं नाइट्रीन के समय। आपको नाम बताना है, क्या नाम है भाई इस नेम्ड रिएक्शन का, तो हम किसके साथ रिएक्शन करवाएँगे, CARBOXYLIC ACID, R C double bond O और ये ओ एच, ठीक है, रिएजेंट, रिएजेंट से ही पहचानना होगा, ठीक है, एन थ्री एच, N3H, याद है N3H, और साथ ही साथ क्या लिए थे, ठीक है, पहला ये, या ऐसे लिख देते हैं N3H, और साथ ही साथ आपका क्या लिखा रहेगा, कॉन्क H2SO4, और ये कैटालिटिक अमाउंट में रहेगा, क्या रहेगा, कैटालिटिक अमाउंट में, और क्या बन जाता है, yes R N H two, one degree amine, क्या बनता है, वन डिग्री अमाइन, क्या है, सैचमेट रिएक्शन, नेम्ड रिएक्शन था, सैचमेट रिएक्शन, याद आ रहा है, नेम्ड रिएक्शन में क्या जा रहा है, सैचमेट रिएक्शन। कितना नंबर हम लोग आ गए थे, सेवेंथ ना या एट्थ, एट्थ, ठीक है, ये आपका आ रहा नाइन्थ नंबर, ये भी नेम्ड रिएक्शन है, रिएजेंट लिखेंगे आप बताइएगा कि कौन सा है, ठीक है, और बहुत ही ज्यादा ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करेंगे, एक्सटेंशन करके देखेंगे, जैसे कि ये हम लिख रहे हैं R C double bond O और ये ओ एच, ठीक, तो ये पी सी एल फाइव या फिर S O C L two के साथ रिएक्शन क्या बन जाएगा, यस बन जाएगा R C double bond O और ये सी एल, यही बना, ठीक है। अभी नहीं, अब इसका रिएक्शन हम लोग क्या करवा देते हैं, ये एसिड, एसिड हैलाइड बन गया, अब एसिड हैलाइड का रिएक्शन हम करवा देते हैं Na प्लस और ये N three minus, Na plus N three minus क्या बन जाएगा, yes R, R C double bond O और ये एन थ्री, एन थ्री आता है नाइट्रोजन, फिर डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, फिर डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, ऐसे करके याद है। और फिर हम लोग क्या कर, ये नाम क्या है इसका, कौन सा रिएक्शन है, याद आ रहा है, नहीं याद आ रहा है, ध्यान से। और फिर यदि हम लोग इसको क्या करवाते हैं, रीअरेंजमेंट, रीअरेंजमेंट, तो जिससे क्या बन जाता है आर सी, ठीक है, sorry R N double bond C double bond O, R N, ठीक है, double bond C double bond O, और फिर हम लोग क्या करवाते थे, हाइड्रोलिस, हाइड्रोलिसिस, क्या करवाते थे, हाइड्रोलिसिस, एच ओ एच, ठीक है, हाइड्रोलिसिस, जिससे याद है आपको एच यहाँ फिर ओ यहाँ और एच यहाँ और ऐसे ऐसे करके तोड़ देते थे, जिससे बाहर क्या निकल जाएगा आर एन एच टू और साथ ही साथ सी ओ टू, और ये रिएक्शन करके further N A two C O three में बदल जाता है, ठीक है। तो अपने को क्या मिला, वन डिग्री अमाइन, और रिएजेंट जो है किसका, Curtius reaction, Curtius reaction, Curtius rearrangement भी कहलाता है। बात समझ में आया किस तरीके से हुआ। अगला देखेंगे दस नंबर, टेंथ नंबर, मिटा दे, ठीक है, टेंथ नंबर, ये नाइट्रीन में हम लोग देखे थे, नाइट्रीन चैप्टर में जब पढ़ा रहे थे, नेम्ड ऑर्गेनिक रिएक्शन में नाइट्रीन जब पढ़ा रहे थे तब, ठीक है, कितना नंबर आ गए? टेंथ नंबर, ठीक है, कितना नंबर आ गए? टेंथ। और ये जैसे कि R C double bond O और ये क्या है? O H, R C double bond O और क्या है? ओ एच, और इसको क्या कर दे हम? एन एच थ्री और हीट, एन एच थ्री हीट, क्या बन जाएगा ये? R C double bond O और ये बन जाएगा एन एच टू एमाइड। क्या बना था भाई साहब? एमाइड, यही था ना एमाइड। और इसका यदि हम रिएक्शन किसके साथ करवा दें? एच ओ बी आर, क्या लिखा हुआ है? H O B R, N A O B R, ठीक है, या फिर लिखा रहा है बी आर टू, ठीक है, या और साथ ही साथ के ओ एच, और के ओ एच के जगह ले सकता है एन ए ओ एच, क्या बन जाएगा ये? आर एन एच टू, क्या बन जाएगा? R N H two. Named reaction है, क्या नाम था इस रिएक्शन का? हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन, ठीक है, हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन, याद आ रहा है? सिंपल तरीका था, इस सी डबल बॉन्ड को उड़ा दो और जोड़ दो, ठीक है, आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो ये था आपका टेंथ नंबर, जहां पे थोड़ा सा एक्सटेंशन करके हम फिर इसका इस्तेमाल किए एमाइड बना करके। क्लियर है? ठीक है, इलेवेंथ नंबर, ठीक है, इलेवेंथ नंबर सब का सब इंपॉर्टेंट है। और खास बात है इसमें आपका क्या हो जा रहा है? रिवीजन हो रहा है, आपका क्या हो जा रहा है? रिवीजन, ठीक है। अब देखेंगे जैसे कि ये क्या है? R C double bond O और ये ओ एच, इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहला क्या डालेंगे? S O C L two और दूसरा C H two N two, ठीक है। पहला क्या डाले? S O C L two, दूसरा अपना क्या है? C H two N two, carbene वाला, ठीक है। तीसरा क्या डालेंगे? तीसरा dry A G two O, dry A G two O, और चौथा एच थ्री ओ प्लस। याद आ रहा है? कई सारे क्वेश्चन इस पे भी किए थे। और यदि हम इसको 14 ले लें, इसको 14 मार्क कर दे, ठीक है, क्या मार्क कर दे इसको? 14। क्लियर है? तो क्या बन जाएगा? ये बनेगा R C double, sorry R C H two और ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये एक सेकेंड, आ, ये बन जाएगा एन टू और फिर बन जाएगा N H two, sorry O H. Step up reaction था ना ये आपका, स्टेप अप रिएक्शन, इसको क्या बोले थे? एक एक कार्बन बढ़ गया था, step up, step up reaction, step up reaction क्या लिख रहे थे हम भी, ठीक है, स्टेप अप रिएक्शन याद है, एक कार्बन बढ़ गया था। और ये क्या था? आंड, क्या था? आर्नस्टर्ट रिएक्शन, स्टर्ट रिएक्शन, ठीक है। ये भी नेम्ड रिएक्शन में हम लोग क्या कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं और बहुत सारे इससे रिलेटेड रिएक्शंस भी देखे हैं, ठीक है। नोट करें फिर बताते हैं, ठीक है। चलिए इलेवेंथ हो गया अपना, ट्वेल्थ नंबर, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रिएक्शन विद MnO2, ठीक है, ध्यान में ही नहीं रहेगा, रिएक्शन विद MnO2, ठीक है। करना क्या है, ये रहेगा R C double bond O O H और ये एक मोल और दो मोल लेना रहता है, ठीक। और क्या लिखा रहेगा MnO2, क्या लिखा रहेगा MnO2, और लिखा रहेगा 300 डिग्री सी, ठीक है, 300 डिग्री सेल्सियस पे इसको हीट करेंगे, बनता क्या है ketone, R C double bond O और ये रहेगा आर, ठीक है। और यहाँ से बाहर क्या होगा, वाटर और CO2, water और CO2 क्या हो जाएगा बाहर, ठीक है, क्या हो जाएगा माइनस एच ओ एच और माइनस सी ओ टू, जिससे क्या बन जाएगा कीटोन। समझ में आ रहा है किस प्रकार से हो रहा है। इसी में क्या लिख दे सी एच थ्री, ठीक है, और ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये ओ एच, ठीक है, और ये C H three C double bond O और ये क्या हो जाएगा ओ एच, और इसमें हम करवा दे क्या same M N O two three hundred degree C, तो ये अपना क्या निकल जाएगा पानी और सी ओ टू बन क्या जाएगा C H three C double bond O और ये सी एच थ्री। नहीं याद रहता है जल्दी, ठीक है, भूल जाते हैं लोग, तो ध्यान से थोड़ा सा इसको करेंगे, ठीक। अब जैसे कि मिटा दे इसमें, क्लियर, ठीक। तो ये MnO2 जो है वो ध्यान में रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है MnO2, ठीक है, MnO2 जो है वो इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं रिएक्शन विथ RLI, ठीक है, thirteenth reaction with RLI, R पे क्या रहेगा माइनस और इस पे क्या रहेगा प्लस, पढ़ चुके हैं ना, हाँ। ये है R C double bond O और ये ओ एच का रिएक्शन किसके साथ, आर एल आई के साथ। तो आर यहाँ पे क्या एक्ट करेगा एज अ बेस, कैसा एक्ट कर रहा है एज अ बेस, तो कौन सा रिएक्शन होगा एसिड बेस रिएक्शन, जिससे क्या बनेगा आर सी डबल ओ, ठीक है, और ये ओ माइनस, ठीक, ओ माइनस और एल आई प्लस, और फिर से यदि हम करवा दें R minus L I plus का रिएक्शन, तो इस बार क्या होगा न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, यानी ये ऊपर और ये यहाँ, जिससे क्या बनेगा आर सी O minus L I plus और ये बनेगा O minus L I plus और साथ ही साथ क्या बनेगा ये यहाँ आर, ठीक है। फिर करवा देंगे एच ओ एच, जिससे बन जाएगा आर सी ओ एच और ये ओ एच और ये आर और ये दो एच एक साथ नहीं, तो बाहर क्या निकल जाएगा माइनस वाटर, और माइनस वाटर होने पे क्या बनेगा R C double bond O और ये आर, यानी कि क्या बन गया कीटोन। बात समझ में आया, क्या बन गया कीटोन। इसी पे मिटा दे, ठीक। यानी कि यदि इसी में क्या रहे आपका ये C H three C double bond O और ये ओ एच और क्या लिखा रहा है दो मोल पी एच एल आई, ठीक है, पी एच माइनस और एल आई प्लस, ठीक है, समझ में आया। पहला तो ये लिख दे और दूसरा में क्या लिख देते थे वाटर, एच टू ओ के साथ रिएक्शन था, याद आ रहा है। क्या बन जाएगा, या एच थ्री ओ प्लस ऐसा भी लिख सकते हैं। क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा C H three C double bond O और ये पी एच, यही बन जाएगा ना। क्लियर है, समझ में आ रहा है किस तरीके से हो रहा है, ठीक है। अब देखें नेक्स्ट, नेक्स्ट देखें कितना नंबर, नंबर हम लोग का हो गया था सिक्सटींथ नंबर, कितना था सिक्सटींथ या सेवनटीन्थ, ठीक है, जो भी रहेगा उसको कर लेना है, ठीक है, सिक्सटींथ या सेवनटीन्थ, सिक्सटीन था शायद। अब देख रहे हैं हम लोग कौन था सेवनटीन्थ नंबर, ठीक है, थोड़ा सा चेक कर लेंगे, ठीक है। तो इसमें नया रिएक्शन आ रहा है, अच्छा हम नंबर यहाँ नहीं डाल रहे, नया रिएक्शन आ रहा है एच वी जेड रिएक्शन। अब ये एच वी जेड रिएक्शन क्या है, साइंटिस्ट का नाम है हेल वोल्हार्ड, हेल वोल्हार्ड जेलिंस्की रिएक्शन, ठीक है, साइंटिस्ट का नाम है भाई हेल वोल्हार्ड जेलिंस्की रिएक्शन, ठीक है। इसमें होता क्या है कि आर, ठीक है, C double R C H two, ठीक है, C H two C double bond O और ये ओ एच एसिड, और वैसा एसिड लेना है जिसपे अल्फा हाइड्रोजन हो ही, यानी अल्फा हाइड्रोजन जीरो नहीं हो सकता है, ठीक है, अल्फा हाइड्रोजन कभी भी जीरो नहीं चाहिए, अल्फा हाइड्रोजन चाहिए ही चाहिए। बात समझ में आया। और इसका रिएक्शन हम किसके साथ करवा देंगे, रेड फास्फोरस, और साथ ही साथ लिखा हुआ रहेगा एक्स टू, साथ ही साथ लिखा हुआ रहेगा क्या करा है एक्स टू, और, और यहाँ अल्फा हाइड्रोजन जो है जीरो नहीं चाहिए, ठीक है, ध्यान में रखेंगे अल्फा हाइड्रोजन कुछ ना कुछ है वो होना ही चाहिए, और जो प्रोडक्ट मिलता वो हेलो अल्फा हेलो प्रोडक्ट मिलेगा, अल्फा हेलोजन प्रोडक्ट ऐसा भी कह सकते हैं, अल्फा हेलो प्रोडक्ट मिलेगा, ठीक है, जिससे क्या मिलेगा alpha halo product, alpha halo प्रोडक्ट, ठीक है। यानी कि यदि हम बी आर टू ले रहे हैं, सपोज ये एक्स टू क्या है अपने पास, B R two, B R two, तो H यहाँ से निकल जाएगा और बी आर, ठीक है, और जिससे जो बनेगा वो क्या बनेगा, आर सी एच, ये बनेगा बी आर, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ और ये ओ एच, यही आपका बनेगा अल्फा हेलो प्रोडक्ट। बात समझ में आया? और कुछ नहीं है इसमें, बहुत ही आसान ये रिएक्शन है, ठीक है। जैसे कि, जैसे कि ये आपको लिखे C S three C double bond O और ये ओ एच, और ये रिएक्शन किसके साथ करवा दे, रेड पी, ठीक है, साथ ही साथ लिख दे बी आर टू, आंसर क्या हो जाएगा, बस यहाँ बी आर ला के रख देना है, ठीक है, यानी कि सी एच टू और ये बी आर, ठीक है, और ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये ओ एच। इसमें थोड़ा सा एक्सटेंशन करना चाहें, आगे का जो पार्ट है वो हेल-वोल्हार्ड जेलिंस्की का पार्ट नहीं है, हेल-वोल्हार्ड जेलिंस्की बस इतना ही है, अल्फा हेलो प्रोडक्ट आपको मिला। इसमें थोड़ा सा और कारीगरी करना चाहे तो हम क्या कर देंगे, थोड़ा सा एन एच थ्री के साथ रिएक्शन करवा देंगे, एन एच थ्री के साथ। अब एन एच थ्री के साथ कौन सा रिएक्शन होगा, एस एन टू वाला, ठीक है, यानी बाहर यहाँ से एच, यहाँ से बी आर बाहर निकल जाएगा, ठीक है, और एच उसका भी एच बी आर क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, ठीक है, जिससे बनेगा ये C H two C double bond O और ये ओ एच, और बन क्या जाएगा एन एच टू, क्या बन जाएगा एन एच टू, ठीक है। बात समझ में आया? ग्लाइसिन, ये आपको बायोमोलिक्यूल्स में पढ़ने को मिलेगा, ग्लाइसिन, ठीक है, बायोमोलिक्यूल्स में एमिनो एसिड जब हम लोग पढ़ेंगे तब वहां पे पढ़ने को मिलेगा। ध्यान में रखना है अल्फा हाइड्रोजन यहाँ होना जरूरी है। तो यदि, ठीक है, तो यदि रिएक्शन ऐसा हो कि C H three C C H three C H three C double bond O और ये ओ एच लिखा हो और लिखा रहा है रेड पी और साथ ही साथ रहे बी आर टू, तो कोई रिएक्शन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे किसी भी तरीके का अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। बात समझ में आया? नोट कर लें, ठीक है। और यदि और देखना चाहें तो जैसे कि C S three C S two C double O H है और क्या लिखा रहा है, रेड पी और साथ ही साथ बी आर टू, क्या बन जाएगा, कुछ नहीं, बी आर को लाके यहाँ लगा देना है, क्या बन जाएगा C S three C H B R C double O H. बात समझ में आया किस तरीके से है, क्लियर है। अब आगे एक और हम रिएक्शन देखने जा रहे हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, हंसडीकर रिएक्शन भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है केमिकल प्रॉपर्टीज में पढ़ने जा रहे हैं, कितना नंबर है आप लिख लीजिएगा, सेवनटीन या एटीन जो भी है, ठीक है। तो क्या नाम है इसका, बोरोडिन हंसडीकर रिएक्शन, ठीक है, या हंसडीकर रिएक्शन भी कहा जाता है।
ठीक है, बोरोडिन हंसडिकर, ठीक है, रिएक्शन। बात समझ में आया? तो इसमें होता क्या है कि R C double bond O H, ठीक है, R C double bond O H, clear है, का रिएक्शन ध्यान से देखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, बस देख लेंगे क्या प्रोडक्ट आ रहा है किस तरीके से, उतना ही सफिशिएंट है, ठीक है। किसके साथ हम करवा देंगे? एजी के साथ, ठीक है, मॉइस्ट Ag2O, बेसिकली कौन सा, किसके साथ हम लोग करवाते हैं? मॉइस्ट एजीओ, या फिर आपको लिखा हुआ मिल जाए AgOH का होल टू, क्या लिखा हुआ मिल जाए आपको, सॉरी AgOH, क्या लिखा हुआ मिल जाए AgOH, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या एसिड, ये एक तरह से बेस मिल रहा है, ठीक है। तो क्या मिल जाएगा आपको R C double bond O, O minus और एजी प्लस, ये मिल जाएगा, यानी कि silver salt of fatty acid, क्या बोल सकते हैं इसको हम लोग, सिल्वर।